प्रीदर्सकू एक बार फिर आपका स्वागत है हमारी यूटूब चैनल प्राचिन ग्यान सच्चा ग्यान में प्रीदर्सकू आज फिर नया वीडियो नहीं जानकारिले के महा जिर्विये हैं प्रीदर्सकू आज के इस वीडियो में आप जानेंगे कि एक लड़की ने साप के बच्चे को जनम दिया प्रीदर्सकू ये वीडियो काफी दिनों से वाइरल हो रहा है हमको भी इंटरनेट के द्वारा इस बात की जानकारी हुई कि लड़की ने साप के बच्चे को जनम दिया है जिसकी अल्टा साउंड की फोटो भी वाइरल हो रही है दर्सको इसकी सच्चाई क्या है और क्या नहीं है आज के इस बीडियो में आप जानेंगे कि वास्तिकता में क्या एक लड़की ने एक साप को जनम दिया है ये कितना सत्य है और कितना जूट है इस बात की जानकारी आपको इस बीडियो में देखने को मिलेगी प्री दर्सको हमें ये तो पता नहीं चल सका कि ये जो वीडियो वाइरल हो रहा है ये किस नहीं किया है और कहां का है लेकिन इस बात की पुष्टी हमने की है हाली में जो वीडियो वाइरल हो रहा है ये वीडियो मित्या है लेकिन लड़की के साप के बच्चे को जनम देने का रहस से बहुत पुराना है इस बिसे में एक छोटी सी कहानी हम प्रस्तूत करने जा रहे हैं इस कहानी को ध्यान पुरुक देखिएगा तो प्रियेदर्सको आपको इस सचाई की जानकारी होगी कि वास्तिकता में क्या कोई इनसान भी साप के बच्चे को जनम दे सकता है प्रियेदर्सको इस से पहले जो लोगम से ने जुड़े हैं बो लोग हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें बेल आइकन ओन करें अच्छे-चे कमेंट किया करें ताकि हराने वाले वीडियो का नोटिफिकिसन सबसे पहले आपको मिले और आप उसका फाइदा उठा सके सुरू करते हैं प्रियेदर्सको आज की प्यारी सी कहानी ये प्यारासा वीडियो प्रियेदर्सको ये प्राचिन काल समय की बात है उस समय एक महिला सिब की परम भक्त थी और सिब की पुजा किया करती थी रोज सिब के मंदिर जाना सिब की पुजा अराचना करना और अपने घर को चले आना प्रिये दर्सको देवादी देव महादेव की इतनी कटोर भक्ति किया करती थी कि महादेव भी उनसे प्रसन होने ही बाले थे प्रिय दर्सको जब उस मंदिर में एक साप भी माहा देव की पुझा करने के लिए आया करता था बो भी रोज पुझा किया करता था लेकिन उस महिला का और उस साप का अभी तक मिलाप नहीं हुआ था वो दोनों आमने सामने नहीं हुए थे जब महिला पुजा करके चले जाती तो साप पुजा करने के लिए आजाया करता और जब साप पुजा करके चले जाता तो महिला पुजा करने के लिए आजाया करती उन दोनों का मिलाप नहीं हो पा रहा था इसी तरीके से काफी वर्ष निकल जाते हैं और महादेव दोनों की तपस्या से बहद परसं थे बहद कुछ थे प्रिये दर्शको अब एक दिन समय योग की बात है कि महिला का पूजा करके उठना हुआ और उसी वक्त साप मंदिर में प्रवेश कर जाता है और साप भी महादेव की मूर्ती यानि की सिवलिंग के पास बैठकर महादेव का ध्यान करने लगता है प्रिये दर्शको जब वो महिला की पूजा समाप तो होती है और वो महिला अपनी आँके खोलती है अब जैसे ही वो आँके खोलती है तो उसकी नजर उस साप पे पढ़ जाती है प्रिये दर्शको जिसे किंग कोब्रा कहते हैं काला साप कहते हैं वही साप महादेव के मंदिर में बैठा हुआ था अब जैसे महिला उस साप को देखती है तो वो महिला डर जाती है क्योंकि वो साप बहुत बुजरुक था बहुत पुराना था और बहुत ही भारी था उस स साप के मुख पर कुछ मुच्छे निकले हुई थी अब वो महिला भो डर जाती है और चिलाने लगती है कि महादेव के मंदिर में साप गुश कया है और ये लोगों को जरूर डसेगा प्रिये दर्शकव अब वो साप उस महिला को अपने फन के द्वारा इंकार करता है उसे इ इसारा करता है कि तुम चिलाओ मत तुम भी महादेव की भक्त हूँ और मैं भी महादेव का पर्म भक्त हूँ इसलिए तुम चिलाओ मत लोगों को मत बुलाओ अन्निता लोग मेरी मृत्यू कर देंगे लेकिन वो महिला उस साप के इसारो को समझ ने सकी प्रिय दर्सको और वो चिलाती रही अंतते वहाँ पर काफी लोगों की भीड जमा हो जाती है कोई लाटी लेके आता है कोई डंडा लेके आता है इसी तरीके से काफी लोग मंदिर की प्रांगन में इकटे हो जाते हैं लेकिन साप वहीं पर बैठा रहा प्रिय दर्सको अब वो महिलाग गाव वालू से कहने लगती है कि ये साप मुझसे चछत गया है और ये मुझे जरूर डसेगा हो सकता है इस साप पर मेरे लहंगे की लावन गिर गई हो इसलिए ये बड़े गुसे में है और ये मुझसे बदला जरूर लेकर रहेगा और वो महिला गाव वालू से कहती है कि इस साप को जिन्दा मत छोड़ना अनित है ये मुझे जरूर डस जाएगा रात को आके मुझे डसेगा ये बड़ा जहरिला और बड़े गुसे वाला साप है प्रिये दर्सको अब वो साप बार बार उस महिला से इनकार करता है उसको सिगनल देता है उसे इसारा भी करता है लेकिन साप की सुनने वाला कोई नहीं था प्रिये दर्सको अब उस महिला के ऐसे कहने पर कुछ गाव के लोग उस साप पे वार करते है साथ में बुमहिला भी सबसे पहले बुमहिलाई साप पे वार करती है पहली लाठी बुमहिला साप को मारती है और उसके बाद अन्य गाउवाले उस साप को मारने लग जाते है अंतते उस साप की मृत्य हो जाती है सभी गाउवाले मिलकर उस साप को मार देते है प्रिये दर्शको जब वो साप की मृत्य होती है उस वक्त वो साप सिव की भक्ती पर बैठा हुआ था सिव का ध्यान लगा रहा था ऐसी इस्तिती में जब उसको मारा जाता है पहली लाठी वो महिला मारती है प्रेदर्सको तबो साप अंत समय में मरते वक्त दिवादी देव महादेव से सिर्फ एक ही गुहार करता है एक ही प्रातना करता है कि हे प्रबु ये महिला भी आपकी भक्त है और मैं भी आपकी भक्त हूँ लेकिन ये इस्तरी एक भक्त की पुकार को नहीं सुन सकी और इसने मुझे मरवा दिया है और मैं प्राण त्यागने जा रहा हूँ हे प्रबु मेरी भक्ती का फल आप मुझे दीजिए मुझे ये ही फल्ची ये कि मैं अगले जनम में इसी महिला के गरब से और साब के रूप में पैदा हूँ प्रिये दर्षको तब देवादी देव महादेव तक उसकी पुकार पहुशती है अंतते महादेव उस मरते हुए साब की इच्छा पूरी करते हैं प्रिये दर्सको अब 9 महिने बाद वो महिला गर्वती हो जाती है और उस महिला के गर्व में अब वो सांप पलने लगता है प्रिये दर्सको जब समय पूरा होता है तो वो महिला सांप के बच्चे को जनम देती है तो पुरी नगर में संसनी फैल जाती है पूरी नगर में हंगामा हो जाता है दूर दूर के राजा महाराजा दूर दूर के लोग उसे देखने के लिए आते हैं लेकिन वो महिला अपने सीने के टुकडे को अपने सीने से लगा के रखती है क्योंकि वो साप ही उसका सीने का टुकडा था जिसको उसने अपने गर्ब से जनम दिया था अपने आचल से दूद भी पिलाया करती और उसको बड़े अच्छे से रखा करती प्रिय दर्शको उस महिला ने जो पहले सिबजी के मंदिर में करम किये थे उनको भूल जाती है और अपने साप के बच्चे का लालन पालन करती है और साथ में महादेव से भी प्रात्ना करती है कि महादेव आपकी भक्ती का क्या यही फल मुझे मिला है यह कैसा फल दिया है लेकिन महादेव की इच्छा समझ कर उसको सह स्विकार करती है प्रिये दर्शको जब छे महने और 21 दिन होते हैं तब वो साप का बच्चा जिसने उस महिला के गरब से जनम लिया था तब वो अपना रूप प्रकट करता है और अपनी मा से कहने लगता है कि मा मैं वही साप हूँ जिसको आपने सिव के मंदिर में मरवा दिया था मैं तुम्हें मारने नहीं आया हूँ मैं तुम्हें यह एशास कराने आया हूँ कि तुमने मुझपर अनरगर लाचन लगा कर मेरी मृत्यू करवा दे थी इसलिए मैंने महादेव से ये वर्दान मांगा था कि प्रबू मैं इसी महिला के गरब से पैदा होना चाहता हूँ और इसके बेटे के रूप में होना चाहता हूँ वो भी साप के रूप में इसलिए महादेव की किरपा से मैं तुमारे गरब से साप के रूप में पैदा हुआ हूँ प्रिये दर्सको अबु समहिला को इस बात का ज्यान हो जाता है अबु महिला फूट फूट के रोने लगती है अपनी गलती का पच्चा ताप करती है लेकिन प्रिये दर्शको अब क्या होने वाला था प्रिये दर्शको अबु साप अपनी मा से कहता है कि मां तुम चिंता ना करो मैं हमेशा तुमारे साथ रहूँगा लेकिन अभी मैं तुम्हे छोड़ कर अपनी यताष्तान जा रहा हूँ जंगल में जा रहा हूं और वहां जाकर मा देव की फिर से भक्ति करूँगा प्रिये दर्श को इतना कहकर वो साप अपनी मा को प्रणाम करता है उस इस्तिरिक को प्रणाम करता है जिसने अपने गर्ब से साप को जनम दिया था और वो साप जंगल को चले जाता है और जंगल में जाकर मादेव की भक्ती करता है अंतते वो साप इच्छाधारी नाग हो जाता है और उसको मनी प्राप्त होती है प्रिय दर्सको इस तरीके से प्राचिनकाल समय में एक इस्तरी ने साप के बच्ची को जनम दिया था लेकिन आज के युग में क्या ऐसा होना संबव है प्रिय दर्सको हाले के वीडियो वाइरल हो रहे हैं कि महिला ने साप के बच्ची को जनम दिया है उसमें अल्टा साउंड की फोटो है, उसमें इस पस्ट साप की चवी दिखा रखी है, लेकिन प्रीधर्स को ये वीडियो फैक वीडियो है, ऐसा नहीं हुआ, ऐसा कदापी नहीं हुआ कि महिला ने इस युग में साप के बच्चे को जनम दिया है प्रेज़र्सकों, दरासल में हम आपको बता दें कि कुछ दिनों पहले एक Ultra Sound की जो फोटो वायरल हुई है, इस फोटो को कत्रिम रूप से बनाया गया है उस Ultra Sound की फोटो में सांप की सबी को एड किया गया है, उसके बाद उस फोटो को वायरल किया गया है प्रियदर्सको वो फोटो वाइरल होते ही काफी लोग उस पर वीडियो बनाने लगे और साथ में किसी महिला की फोटो लगा दी इसलिए प्रियदर्सको ये वीडियो बिल्कुल फैक है कि आज के जमाने में कोई महिला साप के बच्चे को बला जनम दे सकती है प्रियदर्सको और हम आपको ये भी बता दे कि जिन लोगों ने ये वीडियो बनाये हैं और उन वीडियो में जिन महिलाओं की फोटो लगाई है वो महिला येदि इस वीडियो को देखेंगी तो प्रियदर्सको उनके दिल से क्या गुजरेगी जरा इस बात को सूच कर देखिए कि जिस महिला की फोटो उन लोगों ने अपने वीडियो में एड़ की है उनके दिल पर क्या गुजरेगी जब वो इस वीडियो को देखेंगी और उस वीडियो में अपनी फोटो को देखेंगी हम उमीद करते हैं कि आज की ये वीडियो आप लोगों को बहत पसंद आई होगी और इस जानकारी से आप धेर सारे लाब उठाएंगे मिलते हैं प्रियदर्सको आने वाले नक्स्ट वीडियो में तब तक अपना खयाल रखें जी नमस्कार धन्यवाद